नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, अभी बरसात का समय शुरू हो गया है तो मुर्गियों में तरह तरह के बीमार दिखाई देते हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि बरसात के समय में मुर्गियों में कौन कौन से बीमार दिखाई देते हैं और उन बीमारों का लक्षण क्या है और उन बीमारों का इलाज क्या है इसके बारे में। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। साथियों, बरसात के समय में मुर्गियों में सबसे ज़्यादा CRD बीमार दिखाई देता है। CRD यानी कि क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़। CRD बीमार में क्या होता है, मुर्गियों को सांस लेने में दिक्कत होता है, मुर्गियां मुंह खोलकर सांस अंदर बाहर करती है, मुर्गियां घर घर की आवाज़ करती है, छींकती है। और अगर आप लोग इसका इलाज सही तरीके से सही समय पर नहीं करते हैं तो मुर्गियां मर जाते हैं। साथियों, ये CRD बीमार जो है ये खासकर बरसात के समय में ज़्यादा दिखाई देता है, क्योंकि अगर आप लोग फ्री रेंज फार्मिंग करते हैं तो मुर्गियां बाहर बारिश में भीग जाते हैं। अचानक बारिश आ जाता है और बारिश में मुर्गियां भीग जाते हैं और बारिश में भीगने के कारण मुर्गियों को सर्दी होता है और यही सर्दी बाद में CRD हो जाता है, यानी कि क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज जिसे कहा जाता है। और अगर आप लोग CRD को अच्छे से इलाज नहीं करते हैं तब बाद में ये CRD CCRD हो जाता है। जब मुर्गियों को CCRD होता है तब मुर्गियों के आंख में सूजन आ जाता है। साथियों, अगर आप लोग मुर्गियों को बाहर फ्री रेंज में नहीं छोड़ते हैं तब भी मुर्गियों को CRD होने का खतरा रहता है, क्योंकि अगर आप लोग मुर्गियों को फार्म के अंदर रखकर ही पालते हैं और अगर आप लोग साफ सफाई पर ध्यान नहीं देते हैं, फार्म का जो बिछावन होता है वो गीला अगर हो जाता है और अगर वहाँ एमोनिया बन जाता है तो उसके वजह से ये CRD बीमार मुर्गियों में दिखाई देता है। इसलिए अगर आप लोग बरसात के समय में मुर्गियों को CRD बीमार से बचाना चाहते हैं या अन्य समय में मुर्गियों को CRD बीमार से बचाना चाहते हैं तो साफ सफाई पे ध्यान देना होगा और फार्म का जो बिछावन होता है उसे हमेशा सूखा रखना है, वहाँ कभी भी गीला होने के लिए नहीं देना है। और अगर बाई चांस बिछावन में पानी गिर जाता है तो उसे तुरंत सुखा देना है। फार्म का जो बिछावन होता है उसे हमेशा सूखा रखना है और फार्म को हमेशा साफ रखना है। और साथियों, अगर आप लोग बिछावन के तौर पे धान के भूसी या लकड़ी का बुरादा इस्तेमाल करते हैं तो उसे प्रतिदिन रैकिंग करना है, यानी कि प्रतिदिन उसे उलट पलट करना है। ऐसा करने से एमोनिया नहीं बनता है। और बहुत सारे किसान साथी यहाँ और एक गलती कर देते हैं, वो फार्म का जो पर्दा होता है उसे सही समय पर ऊपर नीचे नहीं करते हैं, जिसके कारण भी फार्म के अंदर एमोनिया बन जाता है और मुर्गियों को CRD होता है। देखिए साथियों, बरसात के समय में तो फार्म में पर्दे का इस्तेमाल नहीं करने से भी चलता है, पर अगर आप लोग छोटे चूजों को ब्रूडिंग करते हैं तो उस समय फार्म में पर्दे का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि बाहर का ठंडा हवा फार्म के अंदर तक ना जाए। पर पर्दे अगर आप लोग इस्तेमाल करते हैं तब उसका सही इस्तेमाल के बारे में आप लोगों को जानना चाहिए। और पर्दे का सही इस्तेमाल ये है कि शाम होते ही पर्दे से पोल्ट्री फार्म को ढक देना है और सुबह होते ही सुबह के नौ या दस बजे उस पर्दे को ऊपर उठा देना है ताकि फार्म के अंदर रात के समय में जो भी गैस जमा होता है वो बाहर निकल सके। अगर आप लोग दिन भर भी पर्दे से फार्म को ढक के रखते हैं तब उसके वजह से फार्म के अंदर एमोनिया बन जाता है, गैस बन जाता है और उसके वजह से मुर्गियों को CRD हो जाता है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर मुर्गियों को CRD हो जाता है तो इसका इलाज क्या है इसके बारे में। देखिए साथियों, अगर मुर्गियों को CRD हो जाता है तब आप लोगों को करना क्या है, वेटनरी शॉप से एक मेडिसिन खरीदना है। उस मेडिसिन का नाम है रेस्पोनिक प्लस और ये जो मेडिसिन है ये मुर्गियों को पीने के लिए भी देना है और मुर्गियों के ऊपर और पूरे पोल्ट्री फार्म में स्प्रे भी करना है। ये रेस्पोनिक प्लस का जो स्मेल है ये मेंथॉल जैसा होता है, हम जो विक्स का इस्तेमाल करते हैं उसी प्रकार का ये स्मेल करता है। और ये आप लोगों को करना क्या है, जो रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन होता है इसे सुबह के समय में मुर्गियों के ऊपर और पूरे पोल्ट्री फार्म में स्प्रे करना है और शाम के समय में ये रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन पानी में मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है। और ये किस तरीके से मुर्गियों को दिया जाता है, यानी कि कितने मात्रा में दिया जाता है, उसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा हुआ है। ये वीडियो खत्म होने के बाद वो लिंक क्लिक करके वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं। साथियों, ये रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन जो है इसे लगातार तीन से चार दिन तक मुर्गियों को पीने के लिए भी देना है, दिन में एक बार, और मुर्गियों के ऊपर और मुर्गियां जहां रहते हैं वहां अच्छे से स्प्रे भी करना है। मैंने बताए हुए तरीकों से अगर आप लोग रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन मुर्गियों को देते हैं तो ये CRD बीमार ठीक हो जाता है। पर अगर बाई चांस उसके बाद भी मुर्गियों का CRD बीमार ठीक नहीं होता है, यानी कि रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन इस्तेमाल करने के बाद भी अगर CRD बीमार ठीक नहीं होता है, तब आप लोग और एक एंटीबायोटिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका नाम है रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक। और ये एंटीबायोटिक आप लोगों को किसी भी वेटनरी शॉप में मिल जाएगा। एक के जी बॉडी वेट के हिसाब से 100 मिलीग्राम रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक लेना है और उसे पानी में मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है लगातार तीन से चार दिन तक दिन में एक बार। बरसात के समय में CRD के बाद मुर्गियों में सबसे ज़्यादा दिखाई देने वाला बीमार है Foulpox. देखिए साथियों, बरसात के समय में क्या होता है, चारों तरफ गंदगी ज़्यादा होता है और मुर्गियां जहां रहते हैं वहां भी अगर गंदगी ज़्यादा होता है, वहां अगर एमोनिया बन जाता है, फार्म के अंदर अगर गीला होता है, तो उसके वजह से ये Foulpox बीमार मुर्गियों में दिखाई देता है। और Foulpox बीमार अगर मुर्गियों को लग जाता है तो उसका इलाज क्या है उसके बारे में अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखिए साथियों, अगर मुर्गियों को Foulpox बीमार लग जाता है तब आप लोगों को करना क्या है, एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना है। आप लोग लिगजन पाउडर एंटीबायोटिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोग जो भी एंटीबायोटिक मुर्गियों को देंगे उसके साथ बी कॉम्प्लेक्स विटामिन पानी में मिक्स करके मुर्गियों को लगातार तीन से चार दिन तक दे सकते हैं। और अगर आप लोग तीन से चार दिन तक एंटीबायोटिक मुर्गियों को देंगे तब ये Foulpox बीमार ठीक हो जाता है। बहुत सारे लोग देसी इलाज करके भी मुर्गियों के Foulpox बीमार ठीक करते हैं। देखिए साथियों, अगर आप लोग देसी इलाज करके Foulpox बीमार को ठीक करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग करना क्या है, नीम के पत्ते लेना है और कच्चे हल्दी लेना है और उसे अच्छे से कूटना है और उसका पेस्ट बनाना है। और जहाँ जहाँ मुर्गियों का घाव होता है, मतलब जहाँ जहाँ ये मादा दिखाई देता है, वहाँ इस पेस्ट को लगा देना है और इसे लगातार चार से पाँच दिन तक लगाना है। साथियों, अगर आप लोग Foulpox बीमार के इलाज के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसके बारे में भी मैंने वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देके रखा हुआ है। ये वीडियो खत्म होने के बाद वो लिंक क्लिक करके वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं। बरसात के समय मुर्गियों में सबसे ज़्यादा दिखाई देने वाला तीन नंबर बीमार है Coccidiosis. देखिए साथियों, अगर मुर्गियों को Coccidiosis होता है तो मुर्गियां पतली बीट करती है और मुर्गियों के बीट में खून जाता है, यानी कि मुर्गियां लाल रंग की बीट करती है। और अगर आप लोगों को इस तरीके का बीट दिखाई देता है तब आप लोगों को समझ जाना चाहिए कि मुर्गियों को Coccidiosis हो गया है। और मुर्गियों को जो Coccidiosis होता है उसका तीन कारण होता है, यानी कि तीन कारणों के वजह से मुर्गियों को Coccidiosis बीमार दिखाई देता है। पहला कारण ये है कि अगर आप लोग मुर्गियों को गंदे बर्तनों में दाना पानी खाने के लिए देते हैं तो उसके वजह से, और उसके साथ साथ अगर फार्म के अंदर एमोनिया बन जाता है, अगर आप लोग गंदे जगह पर मुर्गियों को रखते हैं तो उसके वजह से ये Coccidiosis बीमार दिखाई देता है। और दूसरा कारण ये है कि अगर आप लोग मुर्गियों को सड़ा हुआ दाना खाने के लिए देते हैं तो उसके वजह से, यानी कि मुर्गियों को आप लोग जो फीड खाने के लिए देते हैं उसका अगर एक्सपायर डेट चला जाता है और वो फीड अगर आप लोग मुर्गियों को खिलाते हैं और उसके साथ साथ मुर्गियों को अगर आप लोग सड़ा हुआ फीड खिलाते हैं, लो क्वालिटी के फीड खिलाते हैं तो उसके वजह से भी ये Coccidiosis बीमार मुर्गियों को दिखाई देता है। और तीसरा कारण ये है कि अगर आप लोग ज़रूरत से ज़्यादा मुर्गियों को विटामिन और कैल्शियम देते हैं, उदाहरण के तौर पे मान लेते हैं अगर 100 मुर्गियों के हिसाब से 5 एम एल विटामिन या कैल्शियम मुर्गियों को देने के लिए आप लोगों को बताया गया है और अगर आप लोग 5 एम एल के जगह 10 या 15 एम एल विटामिन या कैल्शियम मुर्गियों को देते हैं तो उसके वजह से भी ये Coccidiosis बीमार मुर्गियों को दिखाई देता है। साथियों, अगर मुर्गियों को Coccidiosis हो जाता है तब आप लोगों को करना क्या है, वेटनरी शॉप से एक मेडिसिन खरीदना है। उस मेडिसिन का नाम है कॉक्सिनिल प्लस। और अगर मुर्गियों को Coccidiosis होता है और अगर आप लोग कॉक्सिनिल प्लस मुर्गियों को देते हैं तो 100% मुर्गियों का जो Coccidiosis होता है वो ठीक हो जाता है, क्योंकि इसे हमने भी इस्तेमाल किया था। कुछ दिन पहले हमारे फार्म के मुर्गियों में भी Coccidiosis बीमार लग गया था और हमने ये कॉक्सिनिल प्लस मुर्गियों को लगातार चार से पाँच दिन तक पीने के लिए दिया था, दिन में एक बार, और उसके बाद Coccidiosis बीमार कंप्लीटली ठीक हो गया था। साथियों, ये कॉक्सिनिल प्लस मेडिसिन जो है इसे 100 मुर्गियों के हिसाब से एक चम्मच पानी में मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है और इसे लगातार चार से पाँच दिन तक देना है। पानी आप लोगों को ज़्यादा नहीं लेना है। एक बार में आप लोग मुर्गियों को जितना पानी देते हैं या आप लोगों के पास जितने मुर्गियां हैं उसी हिसाब से आप लोगों को पानी लेना है। अगर आप लोग ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करते हैं तब मेडिसिन ख़राब हो जाता है। साथियों, और एक ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, अगर ज़्यादा विटामिन या कैल्शियम देने के वजह से मुर्गियों को Coccidiosis होता है तो कुछ दिनों तक मुर्गियों को विटामिन या कैल्शियम नहीं देना है। बरसात के समय मुर्गियों में सबसे ज़्यादा दिखाई देने वाला चार नंबर बीमार है इकोलाई। देखिए साथियों, अगर मुर्गियों को इकोलाई हो जाता है तब मुर्गियां पतली बीट करती है और मुर्गियों का जो बीट का रंग होता है वो पीला होता है और मुर्गियां दाना पानी खाना कम कर देती है, मुर्गियां पंख फैलाकर एक जगह पर रहती है और मुर्गियों का वजन धीरे धीरे कम हो जाता है। साथियों, अगर आप लोग इकोलाई बीमार से मुर्गियों को बचाना चाहते हैं तब आप लोगों को करना क्या है, एक एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना है, उसका नाम है रेस्ट्रिकल। और रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक अगर आप लोग तीन से चार दिन तक पानी में मिक्स करके दिन में एक बार मुर्गियों को देते हैं तो ये इकोलाई बीमार ठीक हो जाता है। आप लोगों को करना क्या है, एक के जी बॉडी वेट के हिसाब से 100 मिलीग्राम रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक लेना है और उसे पानी में मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।